हालो स्टुडेंट्स वेलकम हेर आगे नों माई चैनल जानकरीद मैं सलफित अविलाशी शेर्मा वेलकम्स तो अलोफ यू हेर और माई चैनल जानकरीद MCQs as a practice session अजदा जो वीडियो है प्लस फन अकाउंट्स ना लेटर पार्ट सेकिंड दे रूप स्ट औरेनल मैं शेर कर रहे हैं अलड़ी पार्ट फर्स औरेनल शेर कर चुके हैं आओ अजदे MCQs देखिए इस स्टार्टिंग जो साड़े अनिशल पार्ट्स ने जोनल बेसिक कॉंसेप्स जा बेसिक थियूरीज ओफ अकाउंट एंसी तो लेके सब्स्ट्री बुक्स या एक्टिफिशन ओफ एर्रस तक दे कुछ MCQs ने यह MCQs जे ना सुचो के एक्जाम ज एक्जेक्टली इस ए वर्डिंग होएगी बट मैं कॉंसेप्स नो भी नाल क्लियर करूंगा ते आओ तुसी भी अपना एक टेस्स लेके देखो लेट्स मूव हैड विदी मी तो डिसकस आल दीस MCQs Students, first ask the question Debtor is a person Debtor इक जेहा व्यक्ति है Four options are there From whom goods are purchased B option is To whom goods are sold on credit C option To whom cash is given D option To whom goods are sold on cash 4 option Debtor किस व्यक्ति नो कहन देने जिस्तों goods purchase कीतियां कियां हो जिस्तों जिसनों goods credit सेल कीतियां हो जिसनों cash दीता हो या जिसनों goods cash सेल कीतियां हो Four option Soucho जरा ये भी परिशान है थोड़े सामने जो इमोजी बनी हुई है ते तुस्सी भी सोच रहे हो जल्दी सोचो मेरे ख्याल तुसी समझ गया होगे आओ इसा answer check Answer is to whom goods are sold on credit B option is this one is as answer जिसनों वस्तुआं तुसी credit वेचियांने ते आन्वाल समझ जो debtor कौन होंदा है जिसनों तुसी पैसे लेने ने ता person who ought to the business जिस विक्ती ने business नों पैसे देने ने वो debtors होंदेने बिजनस दे जिसनों तुसी किसे नो goods credit एडिट सेल करोगे ता आन्वाले टाइंच उस तो पैसे भी लेने ने तो वो व्यक्ती नोड़ा की बनगा debtors समझ लगी मेरी गाल अपने जेकर question ठीक है दो number add करो हर ठीक तो ते दो add कर दे जाओ अपने आएक test लेके देखो सारा समझन तो बाद फिर next day खुद test दोबारा करके देखो तो उसी महसूस करोगे तो बहुत सारे आंसिस दोबारा ठीक होनगे now second question cash at bank is a dash bank दे विच cash जो सड़ा पैसा जमा है की है हो current asset है is it liquid asset है none of the above A and B है both A and B है for options ने A, B, C, D दे रूप दे विच सोचो ज़रा जो cash at bank है की हो current assets होनदा है liquid assets होनदा है इना जो कोई भी नहीं ज़रा सोचो जल्दी let's मेरे खलतो सी सोचो करे हो answer देखिए answer is D, both A and B क्योंकि जो cash at bank है bank दे विच जो साड़े पैसे जमा होए वेने current assets भी थे liquid assets दोनों format दे विच मना जानदा है आंसर इस बहुत A and B clear? दो नूमबर हो रहे अड़ कर लो जे ठीक है निता next time ठीक होएगा तो next question next question is external user of accounting information R देखो जो account सी information हों दी है उननों इतना business दे अंदर बहुत सारी लोग use करते ने business दी जो management है जो owners ने वो सारी use कर देने जो तुसी accounting record त्यार कर दियो एक accounting information दे external बाहर ले उपियोग करता कौन हो सकते ने A option is government, B researchers C possible investors D all of the verb think about it, I think you have already thought about it, yes आओ answer check करिये, answer is all of the verb, D option is this one कारण की है, जो दो सी accounting information त्यार कर दे है, government जा government दे बहुत सरे departments दे लिए information important हो सकती है, जड़े business जा economic point भी तो research कर रहे ने, ओना लिए ओना लिए information important हो सकती है, या जीना ने business दे वीचे time to time invest करना है, ओ possible investors, संभावित जड़े investors ने ओना लिए information important हो सकती है, so these, all of these can be the external user of accounting information, innovation student question number fourth, which of the following is a. goodwill, b. plant, c. machinery, d. cash सोचो, मेरे खला असान question है तो नुस्सारा नों आन्दा होएगा answer check करिए, answer is a. goodwill सबतोर पहला सानू बता होना चाहिए, जड़े tangible acid होंदी है, मूरत, जिस्दा रूप होंदा है मूरती दी तरह, intangival amूरत, जिस्दा कोई physical formation नहीं है plant, missionary, cash, ये तिना दा कोई रंग रूप होंदा है, goodwill जिसनों सी परसिद्धी कहने है, साख कहने है, ये दा कोई रंग रूप होंदा है, it's intangival acid, clear हो गया, next question, शे नुमबर fifth, according to accounting cycle which accounts are made after journal जो लेखा कारी चक्कर चालता है, accounts ते विचे सी कारते हैं कि different type दे सी, journal तो next, उस तो next, उस तो next, final account तक पहुंच जाने है उससे इमसार, journal तो बाद की बंदा है, four options आरते हैं profit and loss account, B, trial balance C, laser, D, none of these इना विचो कोई भी नहीं, सोचो ज़रा की answer है, मेरे असान question है, तो उसी समझ गए होगे answer चेक करिए, answer is C, laser सानु सारा नो पता है, journal entry तो बाद different type दे account दा अलग-लग हिसाब था, maintain करन दे ले एक के ले व्यक्ती जा different type दे account बंदेने किसे व्यक्तियां दे, या asset से expenditure दे, income दे उना सारा नो उसी laser accounts कहन दे लेजर दे बेच पोस्टिंग किती जान दिया, so journal entries तो बाद जिस अकाउंट नो यूज किता हैं दा हो कि उन्देने, laser question no.6 full form of IFRS IFRS full form of IFRS IFRS दी full form किया है A option is international financial reporting standard B is Indian food in a raw supply C option is international fame resort system D option is none of these companies त्यानल सोचो Commerce student हों तुसी I think सोच लिया आओ answer check करिये answer is international financial reporting standard A option is this is the full form of IFRS याद रुखो international level दे जो financial instructions ने जो standard एक maintain कीते गेने उस दे ना related concept है IFRS clear students students जो international financial reporting standards ने इसनों issue किता जानदा है international accounting standard board दे दुवारा जिसनों IAS भी दा नाम दीता जानदा है सो यह option is the answer आओ students अगे वादिये next साटे को लिड़ा question है question number 7 according to going concern concept a business is assumed as having accounting जो going concern concept है जो theory theory base of accounting concept दे विचा सी study कर दे है उस दे अनुसार business नू की मनने जानदा है के नॉर्मल फॉर्म दे भी जड़ा business है एक indefinite life है और नन अफ़ दीस think about it I think answer is quite clear to you according to going concern concept a business is assumed as having an indefinite life एक joint venture नू चाड़के partnership नू चाड़के ओ partner सी मर्जीत है अधरवाईस ए मनने जानदा है के normal form दे भी जड़ा business है एक going concern concept है indefinite life है अनिच्छी तरूप चे जारी रहेगा है क्योंकि future दी डी यहाँ happening है उस्ते हो सब्सक्राइब बिजनस वां दो जे otherwise it is assumed के business दीख indefinite life हों दी है so D option is this is the answer question number 8 what is the full form of GAAP what is the full form of GAAP four options are there greatly acceptable accounting personality greatly accepted accounting principles both A and B D option is none of these think about it मेरे खाल सानु clear होना है clear साफ रूप दे विच सानु आनु पढ़के ही समझा है the full form of GAAP is generally accepted accounting principle that is B option generally accepted accounting principles question number next question number 9 now move question number 9 cash or goods withdrawn by owner for personal use is known as business दे ओनर दे दवारा व्यक्तिकत वर्त वर्त न दे ली जेकर cash या goods नू विड्रा कर ले जावे business दे भी चौस नू की कहन देने 4 options आप दे रहा हैं sales, B purchase, C stock, D drawings मेरे खाल चे question maximum students नू आदा हुएगा think let's see the answer D is drawings आनु पता है drawings की होन दे या ने whatever you withdraw from the business as a owner it may be in cash or kind वस्तुआ या cash ने रूप दे विच जो भी business चों विड्रा कर ले जाबे personally use दे ले उसनू drawings कहन देने next question question number 10 payment to creditors means जेकर business अपने creditors नो payment कर दा है ता इस दा मतलब वसी की समझिए की इस देनाल increase in assets और decrease in liability होन दा है B option decrease in assets और decrease in liability होन दा है C option decrease in assets और increase in liability होन दा है D option increase in assets and increase in liability होन दा है सोचो ये tough question है थोड़ा details सोचना पहेगा जो दो payment कर दे हैं किसे creditors उनो दो हुंदा की है वो दो assets और liability होन दा है मेरे खाल तो उसी सोच चो के होंगे आओ answer देखिए B option is the answer decrease in assets and decrease in liability आओ इन्हों मैं समझाना है असी अपने creditors उनो पेमेंट की ती मालो creditors दा नाम A सी ता जोर्नल यसी entry की कर दे है A is the receiver A account debit to cash मालो असी यह मालन दे है कि A साड़ा creditors उनो cash payment करती ते अन्हों सोचो ये दिन अन्हों होया की जोदो उसी cash payment किती साड़ा cash की होगया decrease जोदो उसी अपने creditors नो पेमेंट करती जिनने साड़े creditors यह थोड़े काट गे उन काट विएक के नो पेमेंट करनी पेगी इदा मालो creditors भी काट गे cash भी काट गया cash की asset creditors की इन्हें liability यही कारण है जोदो उसी payment कर दे है इस दा मतलब है कि साड़ी या विच भी decrease होनद है ते साड़ी liabilities विच भी decrease होनद है clear इस दा मतलब सोचो logically अपने इस टाइप दे question तुसी exam solve कर पाऊंगे variety of questions इस टाइप दे बन सक देने question question number 11 drawings would reduce जो drawings ने की कटान दियाने would reduce कटा देने किया की काटद है honors equity A option B option both asses and honors equity C option reduce asses and increase liability D option none of these आओ इदा answer सोचो मेरे खाल से जड़े बचे drawings दे concept नो समझ गे होनगे आओ answer is B option both asses and honors equities are going to reduce दोन नहीं कट जेनगे asses भी कट जेनगे या ते honor दी equity भी कट जेगे आओ इसनू समझिये जो दो माल लो drawings दे रूप दी business दे विचो cash या goods businessman ड्रा करके लेगा business चो cash कट गया या goods दे रूप दे रूप चो स्टोप कट गया इस करके asses दे वीच reduce हो गया clear second है owners equity business चोने पैसा invest कीता है जो business दे वीच पैसा लगाया that is capital जिनिया capital कटी जानती है so both are going to reduce both assets and honors equities answer B is the option next question students twelfth question DR represents very simple question debit credit both A and B none of these DR दा मतलब की है जो असी represents किस दी नमाइंद की कर दा है सानू सारा नू बता है answer सारे बचा नू आन्दा होएगा D option is A debit DR represents debit okay next question next question real accounts are related to real accounts होंदेने किस नाल सवंदत होंदेने A option expenses and incomes B option debtors and creditors C option assets D all of the very simple question इस level दे जाके बच्चे जदो कुछ मेंने commerce से 11th दे विचे Continually accountancy पाट चुके नहीं बड़ा ही जवाब है answer C assets सारे नू पता है real accounts includes all assets treatment भी पता होएगा जो double entry system जगर दे हैं debit word comes in credit word goes out so answer C is the option real account दे विच की आन्दी आने assets Right next question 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 14 journal is a book of secondary entry true or false दस होजी बड़ा सिंपल है journal secondary entry दी book है true or false सारे बचेन वांदा होएगा, आपन से चेक करिए, आंसर इस फाल्स, यस, as we know, आज जनल इदा बुक को प्राइमरी और और अरिजिनल एंट्री, जो जनल हुन दी है, वो बुक सोफ अपाउंट दे एकॉर्डिंग डी, अपाउंट एंसी दे वीज, एवरी ट्राइक्शन इफेक्स, डवल अंट्री सिस्टम दे वीच हर लेन दे परवाब पहनदा है, की परवाब पहनदा हो देखिए, A, डेबिट और क्रेडिट साइड ओफ सेम अकाउंट, इकको अकाउंट दे, B, डेबिट ते क्रेडिट साइड ते इफेक्ट पहनदा है, B, मिनिमाँ टू अकाउंट, कटो कट दो अकाउंट ते इफेक्ट पहनदा है, C, सेम साइड ओफ सेम अकाउंट, इकको अकाउंट दे, सेम साइड ते इफेक्ट पहनदा है, नन ओफ दीज इना विचो कोई भी नहीं चल्दी सोचो जड़ा बड़ा सिंपल जा है डबल एंट्री सिस्टम ते जदो भी कोई ट्राइक्शन हों दिया है कटो कट या किन्ना अकाउंट ते एफेक्ट पहेंदा है ऑप्शन चार ने तो ही सोच नहीं हो गया आंसर देखिए सब्सक्राइब जदो भी डबल एंट्री से कोई ट्राइक्शन हो दिया कटोड़ दो अकाउंट से एफेक्ट पैंदा ही पैंदा है क्लिया है सो स्टूडेंट सासी हाफवे पहुंच चुके हैं 15 कुश्चन हो चुके नहीं मेरे खाल मैक्सिन स्टूडेंट 30 दे आसपास हो सब्सक्राइब आपने नंबरानों लगातारी निक्रीज करो या द्वारा अपने हमनों टेस्ट करके देखें जोडियां करना मैं समझा रहा हूं नों दिमाख्श राखते हुए नेक्स्ट कुश्चन कुश्चन नंबर 16 ओन इंट्रस्टेट पर्चेज उफ गूड्स सब्सक्राइब आपने पर्चेज और सेल ओफ गूड्स विदिन स्टेट हुन दिये अंदर पंजाब से रहने हैं पंजाब ची वस्तुव नहीं पंजाब ची पर्चेज कर ली किसे ने पंजाब ची सेल होगी ता उस ते लिए जी एसटी किडा लगदा है कुश्चन एसी उस ते स्टुडेंट सानू पता होना जीए जीए स्टी ने दो फॉरमेशन ने सी जी एसटी और स्टी सेंट्रल गूड्स अंड सर्विसीस टेक्स अंड स्टेट गूड्स एंड सर्विस विच ओफ दा फॉलिंग जी एसटी इस क्रेडिटेट त्यान ना जदो असी इंटर स्टेट सेल करिये गूड्स दी उन इंटर आसी समझ चुके हैं स्टेट दें अंदर इस तो पहला कुश्चन इंटर स्टेट स्टेट तो बाहर पंजाब तो हर्याना हर्याना तो महारास् है त हाल जी एसटी क्रेडिट था हुंद है पर कीड़ा जी एसटी क्रेडिट हुंद है इन्पॐट सी जी एसटी इन्पूटाइज आउटपूटस जी एसटी दी ऑप्शन इस आउटपुट आई जी एस्टी सोचो टफ कुश्चन है जी एस्ट दे कॉंसेप्ट नो जानन दली मेरे चैनल ते अलड़ी बहुत सारी या वीडियोस ने तुसी होना नो देखो जी एस्टी परवानेंटली क्लियर हो जेगा आओ इस कुश्चन दा आंसर देखिए आंसर इस आउटपुट आई जी एस्टी स्टूट्स इंगल में क्लियर करता जो तो भी पर्शेज हों दिया कोई इंटर या इंटर स्टेट ता हमेशा इनपुट जी एस्टी लग दा है चाहे हो जिस टाइप दा भी होगे सी जी आई जी जा सी एदा मुलक प्लियर है कि इस ते आउटपूट GST लगना सी, हुन उसी decide करना सी कि CG, SG जा IG करणा है, CG ते SG जड़े ST ने उस Goods and Services टेक्स ने स्टेट जा सेंटर दे, ये दोनों उदों लग देने, जे कर Intrastate Transaction है स्टेट दे अंदर, लेकिन जे स्टेट तों बहार है, फिर उदों करणा लग दा IGST, Integrated Goods and Services Tax, Intrastate Transaction means within the state, एक अल क्लीर होनी जाहिए, ये सवानों क्लीर है, इंटर स्टेट की है, आउट ओफ दा स्टेट, इंटर स्टेट की हुन दे, विदिन दा स्टेट, उन स्टेट तों बहार है, ताँ D option होगे, आउटपूट IGST, नेक्स्ट क्वेसिन नमबर 18, वोट इस फुल फॉर्म ओफ IGST, ओ मैं पहला हम वी दास चोके हैं, मेरे खाल स्टूडेंट स्टेट ने आनल सुने आ होना, फॉर ओप्शन आर दे, इंडियन गुड्स एंड सर्विसिस टेक्स, बी, इनकमिंग गुड्स एंड सर्विसिस टेक्स, C option, इंटेग्रिटेड गुड्स एंड सर्विसिस टेक्स, D, all of the verb, इक वई ताई वे लगदा कि फुल फॉर्म तो, क्योंकि सारे आनू देखों तो ने लग रहा कि IGST, फुल वर्ड बन गया, बट इक आप्शन ने ना चो अगर ने दा लोग दावाब नहीं है ना विच उसलेक्ट करो, मेरे खाल तो से सुन चुके होगे, पहला भी ते हुन डिसाइड प्योंकि होगे, आँ आँ से देखिए, इंटेग्रिटेड गुड्स एंड सर्विसिस टेक्स, IGST, clear, C option is the answer, question number 19, GST paid is an dash for a business, एक business द्वारा G GST pay किता, clear, ता दोस्तों business दे लियों की है, is it asset, B option liability, C option expenses, D option income, GST pay किता है business ने, त्यानाल, business दोस्तों की है, asset संपत्ती है, liability देन दारी है, expenses, खर्चेने, income आमदन है, answer is, answer is a asset, इते बहुत साइट students गलत होंगे, नूं समझो, GST जो दो pay करता है कोई businessman, ओधों ही pay करता है, जो बिजनस कोई चीज़ पर्चेस करता है, उस टेंग जड़ा GST pay करता है, ओधा नाम input GST होंदा है, चाहे हो I होवे, C होवे, या SGST होवे, ता उस हाले से students, जड़ा GST business दो पे करता है, ओधे को लो बापस आना होंदा है, अपने customers दे को लो, इस करके pay किता होया GST, बिजनस में अंदेली की होंदा है, एक ऐसे होंदा है, क्योंकि वो पैसे हो दे को लो, वापस आने ने, clear? Next, question number 20, goods worth Rs. 10,000 has been purchased of a business of Pateala from Ludhiana, 10,000 दिया गोड़ पर्चेज की ती आने, एक पटे आले दा बिजनस सी लुद्याने तो, and total of 18% GST has been paid, 18% GST total लगया, what will be the GST, ता GST किना किना होवेगा, की होवेगा, What will be the GST, GST की होवेगा, for options are there, A है, Rs. 1800 as IGST, B option, Rs. 1800 as CGST, C option, Rs. 900 IGST, Rs. 900 CGST, D option, Rs. 900 CGST, Rs. 900 SGST, जो, जो, गला मैं और नूँ, पिछले question समझा आ चुके है, 100 GST ते वारे, उन्हों रोनँ दी मा अंसर आपके, सोचो, बल्कुल क्लियर answer है, is how the answer is D, यास ऑप्शन इस दी रूपीज 900 CGS दे रूपीज 900 SGST क्या अनल मेरी गाल समझो जदों भी इंट्रास्टेट ट्राजेक्शन हो दियाने स्टेट दे विच जी में पट्याले दे बिजनसमेन लो दियाने तों गुड्स पर्चेस केती हाने दा मतलब इंट्रास्टेट ट्राज प्लिट की था वो बनिया 1800 1800 दा 9% CGST हो गया 9% SGST एदा मतलब 900 रुपया CGST थे 900 रुपया ही यस SGST clear next question students question number 31 bad debts is a dash for a business bad debts businessally dash है A loss B income C asked none of these इना चोँ कोई भी नहीं बड़ा आसान question है मेरे खालतों सी सोच भी चुके होगे let's see the answer answer option is a loss is the answer bad debts business दली की हों दे लॉस bad debts means बुरे डाटर बुरे डाटर को ने जो पैसा ना देन बैसा मर्जे इंसॉल्वेंट होजन तर नेचुरली बिजनस दे लिए लिए लास नेक्स question to question number 22 which one is not the rate of GST at present when 2021 दी गल कर रहे है है 2021 चाल रहे है हजे तक क्योंकि GST rates दे विच लगा था changes हो सकते ने वस्तुमाता change हुंदियां जा रहे हैं लेकिन इस टाइम जडियां स्लाइब्स ने चार्च चल रहे हैं जी एस्ट दियां दोस्तों इना दे विच्छों के डी GST दी इस टाइम रेट नहीं है ना चो विच इस नोट रेट ऑफ GST 12 परसेंट 18 परसेंट 5 परसेंट 10 परसेंट थिंक अबाउट इट यह सुर्ण यहास आंसर दी इस टैन परसेंट 10 परसेंट कोई GST नहीं लगदा इस टाइम के इस टाइम जड़ा जी एस्ट लग रहे है स्टुएं तोडी जानकर ही लिए मैं दसना डिफरेंट गुड्स एंड सर्विसीज दे होते चार स्लैब्स बना जिन दो सी जी एस टी एस घेस लगरने हुंते में हाफ आफ लग देने हाफ इसा स्टेट नमेल दा हाफ सेंटर नमेल दा क्लिर में नेक्स्ट क्वेश्टन एस दा बैलनस इंग उफट डिस्काउंट कॉलम इन कैश्बूक टेक्स प्लेस की कैश्बूक दे विच ज्योर डि एक्सप्लेस मीज कड़े जानद है और संतूरन कीता जानद है ए ओप्षन इस बी ओप्षन इस नो सी ओप्षन डिपेंड्स पाउन टाइप ओफ कैश्बुक दी ओप्षन इस ओकेजनली कदे कदे सोच चो जरा आओ आंसर चेक करिये तुसी भी सोच जो के आंसर इस नो एक्स डिसकाउंट कॉलम दे डिसकाउंट अलाउड हुन दे बिजनस दे लिए तरह दा खर्च ये लॉस है हो एक्सपैंसी दे रूप च्रीट किता जानत है इस तरह जो क्रेडिट साइड दा डिसकाउंट है उसनों असी डिसकाउंट रसीवड मान दे है ऐस इंकम ट्रीट कीता सब्सक्राइब करने कैश्बुक दे विच इस करके उनना दा कदे भी बैलंस नहीं कड़ा है जानदा कैश्बुक दोनों साइट दे सिर्फ उनना दा टोटल लगा दिता जानदा है स्टूरेंट क्लियर तो अगे बदी है क्वेशन नमर्ट 24 इफ डैविट साइड टोटल अ जाएडा होबे उटिट इंडिकेर था कींडिकेशन मिलता है ए डिरर इज नो बैलनस बी क्रेडिट बैलनस सी डेविट बैलनस बटा आसान और शृण से जोचेज़िए बैलान से जोड़ों भी किसे वी अकाउंट दा डाविट साइड टोटल जाएब क्रेडिट साइड द दिखाए है cash account देखो debit side ते साथ तिन दसफ जजार है credit side ते रिपेर रड़ेंट देनल सिर्फ साथ जार है debit side जद है किनी ज़ाद है 3000 जद है debit balance है balancing कर देख credit side ते लिएके दोनों side नो match कर लें जानता है जुदों भी debit side total जादा होनगे ता उस balance न कि था होनगे वी हिजार दियां वस्तुवां सेल कीतियां, तक किस विच पोस्ट कीतियां जाने गयां, फोर ऑप्शन ने, डेविट साइड ओफ कैश अकाउंट और क्रेडिट साइड ओफ सेल अकाउंट, बी ऑप्शन, क्रेडिट साइड ओफ सेल अकाउंट, डेविट साइड ओफ कैश अ Goods sold Rs. 20,000 will be posted in B option is credit side of sale account and debit side of cash account. कारण समझोए दा, जदो 20,000 अबस्तु आसी sale कीतिया ने, transaction entry की बन दी है, cash account debit to sales, cash account की हो रहा है debit, ता cash account the debit side, sales account की हो रहा है credit, ता sale account the credit side. So B is the answer. Next one, 26th question. Goods sold to Harpreet for Rs. 640, what was recorded in Harpreet account as 460. In rectification, Harpreet account will be debited with. थोड़ा काम आसा अन कर रहा question. Harpreet नूँ 640 ज़िया goods बेचिया, पर Harpreet account दे वीचे 460 record करता. जदोसी rectify करांगे, ता Harpreet account किने नाल debit करना पहेगा? 4 options are there. A 180, Rs. 460, Rs. 640, Rs. 1100, Rs. 460, Rs. 640, Rs. 1,100, Rs. किस नाला सी हरपरी दे करना पहेगे, ताना की rectified होजे, गलती दा सुदार होजे? Answer check करी, answer is 8, Rs. 180, हरपरी दे करना पहेगे, ताना rectification होजेगी, गलती दा सुदार होजेगा. आँ समझे क्यों, हरपरी दे दे जो गुड्स सेल कीती है, एंट्री होनी चींदी सी, हरपरी दे अकाउंट debit to sales account, हरपरी दे अकाउंट 640 नल debit होना चाहिएगा, पर असी किने नल debit कीता है? 460 नल कीता है, एदा मली 180 कट debit कीता है, हरपरी दे अकाउंट चींदी सेल कीती होना चाहिएगा, आउंसर चेक करिए, आउंसर ऑप्शन सी पर्चेस अकाउंट जो तो भी कोई ड्राइंग जे रूप दे विच ऑनर पर्सनल यूज दे लिए गुड्स नूँ बिजनस चो लेके जाना है, उस टाइम सेलता हों दी नी, लेकिन गुड्स कड रही आने, आउंसर अप्शन ए जो साड़ा आंसर है, ए आल अकाउंट क्योंकि ट्राइल ब्लेशल अलेस्ट ऑफ वाड़ा ट्राइपस केनया है, क्विच नूबर इस बुग्विल यूज शो दा गुड्स रिटव्डवाइ के सिर्फ unfa स्रिकेषित गूस एला है, आकी जल्द करांगे एपर चेज बुक इंसरी उंद ह् रिटर्न नुद रिटोट pressing कागे सी कस्टमर्ण ने glide को से WRT कर्थ यह ईन्ट करती है दा नेशॉर्ली के डी बुक होएगी salary टार्ड बुक जरा दूसरा नाम की उन्ते रिटर्न इन्वर्ड बुक एक कोई गाल है सेम नाम ने सुनॉनियम जड़े एक दुजी जंगा थे यूज होंदे ने है आओ स्टुडेंट्स अगे देखिए क्वेशन भर्टी लास्ट क्वेशन आज दा डैविट नोट इसूड आर यूज तू परपेर बिजनस जो डैविट थे क्रेडिट नोट्स दो टाइप दे इशू से जान देने जो डैविट नोट इशू किते जान देने वो किस नो बनान दे लई यूज किते जान देने question is this one purchase return book B option purchase book C option sales return book D option sales book think about it yes students आओ answer check करिए answer of this question उस तो पहला थे आनना और सोचो जो purchase return book है उन मेरे खाल तो सी answer easily समझगे होंगे purchase return book देविच debit note number यूज होंदेने sales return book देविच credit note number यूज किता है जो परफॉर्मा बनता है मेरे खाल तो सी उन समझगे होगे कि जो debit note number ने debit note पर शू किते जान देने वो credit book बना दे लिए जान देने थोड़ा इनना चीजनली त्यार करो इस type दे question होंदे ने exam दे विच जिना दी possibilities होंदी याने इना दी proper त्यारी करो students इव जे कोई inquiry है मेनों नीचे message box से भी जाके message दो I will try to even answer there इस channel ते बहुत सारी या वीडियो जने फोर बहुत सारी आंदिया रहनी है ओना दा इन्सर गुरू तिल देन थैंक यू वरी मुच